studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अगर आप कोई भी काम करते हैं उसके लिए प्रॉपर प्लानिंग और पॉलिसी होनी चाहिए। चाहे आप UPSC की तैयारी कर रहे हो उसके लिए प्रॉपर प्लानिंग होनी चाहिए। सोच के देखिए, अगर हमें देश को चलाना है, देश के अंदर इतने सारे अलग-अलग सेक्टर्स होते हैं, एग्रीकल्चर हो गया, मैन्युफैक्चरिंग हो गया, सर्विस हो गया, हर एक चीज के लिए प्रॉपर प्लानिंग और पॉलिसी होनी चाहिए। तो क्या है कि समय-समय पर सरकार जो है वो फॉरेन ट्रेड को लेकर पॉलिसी लाती रहती है। मैं आपको बता दूं, यूजुअली क्या होता है कि ये जो पॉलिसी है वो 5 साल के लिए आता है। तो जैसे कि पिछला जो पॉलिसी था वो 2015 से लेकर 2020 तक के लिए था, लेकिन उसको एक्सटेंड किया गया था। फाइनली ये वाला जो पॉलिसी है वो खत्म हो रहा है, लेकिन सरकार इस बार जो पॉलिसी लेकर आई है वो 5 साल के लिए नहीं है, इसके लिए कोई भी टाइम सेट नहीं किया गया। यहां पर आप देख सकते हो, centre launches foreign trade policy 2023, और यहां पर एक मकसद यह भी है कि 2030 तक भारत का जो ट्रेड है, जो एक्सपोर्ट है, वो $2 Trillion अचीव होना चाहिए। तो क्या ये पॉसिबल होगा? ये जो पॉलिसी है उसके अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें बोली गई हैं आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से और जानने के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए इसके बारे में जानते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप में से जितने भी लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं, खासकर आज के लिए यहां पर सेल है, जो भी आप कोर्स लेना चाहते हो, जैसे 2024 का अगर आप बैच लेना चाहते हैं, इसके इस बैच के अंदर प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की तो पूरी तैयारी आपको मिलेगी, लेकिन खासकर वो बच्चे जो 2024 में प्रीलिम्स क्रैक कर लेंगे, उन सभी बच्चों को UPSC क्लियर करने के लिए studyiq अपने हेडक्वार्टर दिल्ली में बुलाएगा। वहां पर रहने की सुविधा, खाने की सुविधा और जो भी प्रिपरेशन की सारी सुविधाएं हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दी जाएंगी। सोच के देखिए, इतने कम प्राइस पर आपको ये नहीं मिलने वाला, और स्पेशली आज सेल है तो आप इसका फायदा उठा सकते हैं। कोई भी कोर्स लेना हो, चाहे 2025 का कोर्स हो गया या फिर ईपीएफओ का बैच हो गया, just use the code Ankit live हमारे वेबसाइट ऐप पर जाकर या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक दिया है, वहां पर जाइए और ये कोड इस्तेमाल करके सबसे ज्यादा बेनिफिट आप ले सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, आज फ्राइडे को भारत के द्वारा, और आपको पता ही हमारे देश में एक मिनिस्ट्री है जिसका नाम है कॉमर्स मिनिस्ट्री, उनके द्वारा यहां पर एक डायनामिक और रिस्पॉन्सिव foreign trade policy लाया गया है। लेकिन खास बात यह है कि इस बार का जो पॉलिसी है वो विदाउट एनी सनसेट क्लॉज है। मैंने आपको बताया ना, पिछली बार क्या हुआ था कि जो पॉलिसी आया था वो 5 साल के लिए था। हर बार जो foreign trade policy आती है तो 5 साल के लिए होती है। तो पिछला वाला भी जो आपका 2015 से लेकर 2020 तक के लिए था, लेकिन 2020 में आपको याद होगा कि कोविड आ गया था। इसको देखते हुए जो इंडस्ट्री के एक्सपर्ट्स थे उनका कहना था कि इसको एक्सटेंड कर दिया जाए, फिर एक्सटेंड किया गया 2 साल, और फिर यहां पर आपको पता है पिछले साल जो रशिया यूक्रेन का वॉर आ गया था। तो ये सारी चीजों की वजह से जो पिछली पॉलिसी है वो 31 मार्च 2023 को खत्म हो रही है, मतलब आज खत्म हो रही है। तो कल से फर्स्ट ऑफ अप्रैल से ये जो नई पॉलिसी है वो आपकी इंप्लीमेंट हो जाएगी। और इसके अंदर आप देख सकते हो कई सारी चीजें हैं जिसकी मैं चर्चा करूंगा आगे वीडियो में, लेकिन यहां पर two trillion dollar goods and services के एक्सपोर्ट की बात कही गई है, जो रुपी में ट्रेड सेटलमेंट है उसको भी एनकरेज करने की बात कही गई है, और साथ ही साथ जो ग्लोबल प्रिंसिपल है एक्सपोर्ट से रिलेटेड, ड्यूटीज से रिलेटेड, क्या होता है ना कि जब आप किसी गुड्स के ऊपर ड्यूटी लगाते हो एक्स्ट्रा, तो ऑब्वियस सी बात है वो महंगा हो जाता है और उसको एक्सपोर्ट करने में मुश्किल हो जाता है। तो वो सारी चीजों में सुधार किया जाए, इसके लिए आप देख सकते हो यहां पर जो ministry of commerce and industry और जो मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल साहब, उनके द्वारा ये जो पॉलिसी है foreign trade policy 2023 वो लाया गया है। उनका यहां पर यह कहना था कि ये पॉलिसी आपको समझना होगा कि आज के, आज के वर्ल्ड में आपको पता ही है कि बहुत ज्यादा डायनेमिक होना चाहिए, क्योंकि क्या है ना, कभी रशिया यूक्रेन का वॉर आ जाएगा, कभी पैंडेमिक आ जाएगा, तो हम इस चीज को कोई फिक्स नहीं करना चाहते थे। तो यहां पर कहना यह है कि इस बार की पॉलिसी बहुत ज्यादा डायनेमिक है। मतलब कि मान लीजिए क्या होता है ना कि आप कितनी भी अच्छी पॉलिसी बना लो, कुछ भी कर लो, अगर मान लीजिए कहीं पर कोई प्रॉब्लम आ गई, दुनिया में कहीं वॉर हो गया, तो क्या होता है कि एक्सपोर्ट नहीं हो पाता। जब वहां पर डिमांड नहीं रहेगा फॉरेन कंट्रीज में तो हम उसको भेजेंगे कैसे? और इसी को ध्यान में रखते हुए इस बार की पॉलिसी लाई गई है। तो चलिए इसको और थोड़ा डिटेल से समझते हैं। सबसे पहले बात की गई है कि एक्सपोर्ट को हमें बढ़ावा देना है। जो न्यू ट्रेड पॉलिसी है वो कहा जा रहा है कि गवर्नमेंट का जो फोकस है कि एक्सपोर्ट के ऊपर बूस्ट मिले। आपको पता ही है कि आत्मनिर्भर भारत, मेक इन India, इन सब की बात कही जा रही है। तो हम अपनी जो आपूर्ति है, जो हमें यहां पर डिमांड करना है, वो सब कुछ देश के अंदर तो बनाएंगे ही, लेकिन साथ ही साथ उसको एक्सपोर्ट करेंगे, चाहे डिफेंस वाले गुड्स हो गए, कुछ भी हो गया, हम उसको एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। और इसके लिए यहां पर कंसल्टेटिव अप्रोच के माध्यम से चीजें काम करेंगी। मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट यहां पर पॉलिसी बनाएगी। यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट का कहना है कि जो ट्रेड और इंडस्ट्री है उनके साथ पार्टिसिपेशन किया जाएगा, जो राज्य हैं, जो डिस्ट्रिक्ट हैं, एक एक डिस्ट्रिक्ट है देश के अंदर 700 से भी ज्यादा डिस्ट्रिक्ट, उनके साथ बातचीत की जाएगी कि वहां पर कौन से गुड्स बन सकते हैं। मतलब आप कह सकते हो कि जो ग्रास रूट लेवल होता है वहां से लेकर अब तक पूरा जो पॉलिसी है उसको ध्यान में रखते हुए चीजों को आगे बढ़ाया जाएगा, एक्सपोर्ट को कैसे बढ़ाया जाए। फिर इसके साथ साथ यहां पर एक और जो इंपॉर्टेंट चीज बोला गया है, ध्यान रखिएगा इस बार के पॉलिसी में, वो ये है कि भारत सब्सिडीज के बल पर अपने एक्सपोर्ट को नहीं बढ़ाएगा। कहने का मतलब क्या होता है ना, यूजुअली आपने चाइना से देखा होगा, चाइना में क्या होता है कि बहुत सारे सस्ते गुड्स भारत के अंदर आते हैं। तो कई बार यह देखने को मिला है कि चाइना की जो सरकार है वो बहुत सारा सब्सिडी अपने कंपनीज को देती हैं, जिसकी वजह से उस गुड्स के दाम सस्ते हो जाते हैं और वो लोग भारत के अंदर डंपिंग स्टार्ट कर देते हैं, और जिसकी वजह से भारत की इंडस्ट्रीज यहां पर उनके ऊपर इंपैक्ट आता है। तो सरकार का यह कहना है कि देखिए हम, हम ये सब काम नहीं करेंगे, हम, हम यहां पर सब्सिडीज देकर चीजों को बिगाड़ेंगे नहीं, लेकिन हाँ हमारी जो स्ट्रेंथ है हम अपने स्ट्रेंथ पर खेलने की कोशिश करेंगे और ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्ट को बढ़ाने की कोशिश करेंगे। अब जहां तक एक्सपोर्ट टारगेट की बात है, मैं आपको बता दूं कि पहली बार 2022-23 में किसी वर्ष के अंदर भारत का एक्सपोर्ट 750 बिलियन डॉलर का क्रॉस होने वाला है। जब मैं एक्सपोर्ट की बात कर रहा हूं तो मैं यहां पर गुड्स की और सर्विसेज दोनों की चर्चा कर रहा हूं। और ध्यान रखिएगा कि पिछला जो पॉलिसी था 2015 वाला जो पॉलिसी था, उस समय अगर आप देखोगे 2015-16 में भारत का एक्सपोर्ट हुआ था 435 बिलियन डॉलर और आज एक्सपोर्ट हुआ है 2022-23 में ये हुआ है 760 बिलियन डॉलर। मतलब पिछले पॉलिसी से लेकर अभी तक लगभग 70% का आपको ग्रोथ देखने को मिलेगा, लेकिन इससे कहीं ज्यादा करना है। और टारगेट क्या है? टारगेट यह है कि अगले सात सालों में मतलब 2030 तक हमें एक्सपोर्ट को $2 Trillion डॉलर ले जाना है। सॉरी, ये 2023 लिखा है, ये नहीं है, 2030, ध्यान रखिएगा 2030 तक का टारगेट है कि $2 Trillion डॉलर यहां पर हमें एक्सपोर्ट को पहुंचाना है। लेकिन इसके साथ साथ कॉमर्स मिनिस्टर पीयूष गोयल साहब ने यह भी कहा सभी से कि देखिए जब हम एक्सपोर्ट की बात करते हैं तो हमें सिर्फ सर्विस के ऊपर ही निर्भर नहीं रहना चाहिए, क्योंकि भारत से अगर आप देखोगे ना एक्सपोर्ट अगर हम देखें तो सर्विसेज बहुत ज्यादा, जैसे कि हमारी IT industry, information technology industry बहुत स्ट्रांग है, तो काफी सारी चीजें हम एक्सपोर्ट करते हैं। लेकिन हमारा जो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट है वो बहुत कम है। मर्चेंडाइज मतलब जो गुड्स होते हैं ना, जो दिख सक, देख सकते हैं हम, हर एक कोई भी गुड्स हो गया, उसका एक्सपोर्ट हमें बढ़ाने की जरूरत है। फिर साथ साथ यह भी बोला गया है कि मर्चेंडाइज और सर्विस एक्सपोर्ट के साथ साथ यहां पर हमें आज के जमाने का जो ई कॉमर्स है, जो नया सेक्टर उभर कर आया है, ई कॉमर्स मतलब अमेजॉन वगैरह से आपने देखा होगा ना, जो गुड्स वगैरह हम कोरियर करवाते हैं, मंगाते हैं, घर पे आता रहता है, तो वो सारे गुड्स में भी हमें ज्यादा फोकस करना है। उससे हम कैसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं, मतलब भारत से कोरियर के माध्यम से कैसे दूसरे देशों में जो गुड्स है वो जा सके। छोटे छोटे गुड्स होते हैं ना। और यहां पर मैं आपको इनफैक्ट ये भी बता दूं कि अभी तक लिमिट लगा हुआ था 5 लाख का, मतलब अगर आप कोरियर से कोई गुड्स भेज रहे हो बाहर के देशों में तो 5 लाख से ज्यादा का गुड्स आप नहीं भेज सकते थे, जिसकी वजह से अगर आपको दूसरे माध्यम से करना होता था तो बहुत ज्यादा, अ, पेपर वर्क करना है, प्रॉब्लम आती थी। अब यहां पर सरकार ने क्या किया है, ये लिमिट 5 लाख से बढ़ाकर 10 लाख कर दिया है। मतलब अब आप कोई भी गुड्स अगर सेल करते हो, कोरियर के माध्यम से भेजते हैं दूसरे देश में, तो आप 10 लाख तक के जो गुड्स हैं उसको एक्सपोर्ट कर पाएंगे। और इसके लिए कहीं ना कहीं जो सरकार है बहुत ही जल्द ई कॉमर्स जो स्टेक होल्डर्स हैं, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, ये सब जो स्टेक होल्डर्स हैं, उन सब के साथ यहां पर बात करेगी, लोगों के साथ बात करेगी कि क्या गाइडलाइंस इससे रिलेटेड जारी किया जा सकता है। फिर इसके साथ साथ ये भी बोला जा रहा है कि ई कॉमर्स एक्सपोर्ट का पोटेंशियल बहुत ज्यादा है। मैंने आपको बोला ना $2 Trillion डॉलर का हमें, हमने एम रखा है, लेकिन 2030 तक ई कॉमर्स में 200 से 300 बिलियन डॉलर का कंट्रीब्यूशन अकेले ई कॉमर्स कर सकता है। तो अगेन काफी बड़ी चीज है। फिर यहां पर इसके साथ साथ जब भी ट्रेड की बात आती है तो आपको पता है ease of doing business, मतलब अगर आप कारोबार करना चाहते हो, व्यापारी हो, तो जाहिर सी बात है ना, आप चाहोगे कि जो पेपर वर्क है वो सरल हो, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम ना हो, जो कि भारत में अक्सर हमें देखने को मिला है। तो कहीं ना कहीं सरकार का मानना है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को ध्यान में रखते हुए पेपरलेस रेगुलेशन, सब कुछ डिजिटल के माध्यम से, ऑटोमेटिक रूल बेस्ड अप्रूवल आपको मिलेगा। किसी भी चीज के लिए आपने अप्लाई किया, ऑटोमेटिकली आपको अप्रूवल मिलेगा, यहां पर आपको रोका नहीं जाएगा। इसकी वजह से ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ेगा और लोग ज्यादा ट्रेड करना चाहेंगे। फिर इसके साथ साथ एक और जो इंपॉर्टेंट चीज सामने आया है वो ये है कि एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस के रैशनलाइज करना। कहने का मतलब क्या होता है ना कि मान लीजिए आप कौन से कैटेगरी में आते हो, मान लीजिए आप बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है, तो आपको फाइव स्टार एक्सपोर्टर बोला जाता है, ठीक है, आप थोड़ा सा कम करते हो तो फोर स्टार एक्सपोर्टर बोला जाता है। तो इसकी वजह से आप जिस कैटेगरी में रहोगे ना उतना आपको बेनिफिट मिलता है। तो पहले क्या था, अगर आपको फाइव स्टार एक्सपोर्टर का दर्जा लेना है, बैज लेना है, उसके लिए आपको दो बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट करना होता था, लेकिन अब इसको घटाकर कर दिया गया है 800 मिलियन डॉलर। मतलब कि यहां पर बहुत सारे लोगों को अब फाइव स्टार एक्सपोर्टर का दर्जा मिलेगा। मतलब आप ज्यादा रेटिंग के एक्सपोर्टर बन सकते हो, जिससे आपको बेनिफिट मिलेगा, लोन वगैरह आसानी से मिल सकेगा, बहुत सारी बेनिफिट्स मिलते हैं। तो ये भी यहां पर सरकार ने किया है। फिर इसके साथ साथ इस बार के पॉलिसी में एक और जो चीज कही गई है वो है टाउन्स ऑफ एक्सपोर्ट एक्सीलेंस। अब ये क्या होता है, देखो क्या है ना, हमारे देश में अभी करंटली अगर आप देखोगे तो 39 टाउन्स ऑफ एक्सपोर्ट एक्सीलेंस है। तो इस बार के पॉलिसी में चार और towns of export excellence add किया गया है। जैसे कि फरीदाबाद के अंदर, जो फरीदाबाद हरियाणा में, जो गुड़गांव के पास है, दिल्ली के पास, फरीदाबाद फॉर अपैरल हो गया, जो क्लोथिंग वगैरह इंडस्ट्री होता है, मुरादाबाद फॉर हैंडीक्राफ्ट हो गया, मिर्जापुर फॉर हैंडमेड कारपेट हो गया, Varanasi for handloom and handicraft हो गया। बेसिकली क्या होता है कि जब सरकार यहां पर towns of export excellence announce करती है किसी भी जगह को, तो उसको ग्लोबल रिकॉग्निशन मिलता है। वहां पर ये जो प्रोडक्ट्स आप देख रहे हो ना, उनको ग्लोबली ज्यादा एक्सेप्टेबल बनाया जाता है, इससे वो ज्यादा एक्सपोर्ट कर सकते हैं। सरकार यहां पर असिस्टेंस प्रोवाइड करती है मार्केटिंग में, फिर कॉमन सर्विस प्रोवाइडर किया जाता है, इसके साथ साथ कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ता है और आप ज्यादा से ज्यादा उस प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर पाते हैं। और साथ ही साथ यहां पर इस पॉलिसी में यह भी बोला गया है कि जो अभी हमारे मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंदर जो डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स, उसको हमें फर्दर रीस्ट्रक्चर करने की जरूरत है ताकि और ज्यादा बेटर परफॉर्मेंस हो सके। फिर इसके अलावा एक और foreign trade policy में एक और पॉलिसी है, दैट इज स्कॉमेट पॉलिसी। मैं आपको बताता हूं क्या होता है। देखो, कुछ ऐसे गुड्स होते हैं जिसका ड्यूअल यूज होता है। ड्यूअल यूज का मतलब उसका सही यूज भी हो सकता है, उसका गलत यूज भी हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए ड्रोन हो गया, आप ड्रोन जो है कई तरह के सही इस्तेमाल में कर सकते हैं, एग्रीकल्चर में ड्रोन का इस्तेमाल कर सकते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने के लिए कर सकते हैं, या फिर ड्रोन आप एज अ, जैसे कि आपने देखा होगा, एक बार मुझे याद है, आई थिंक दो साल हो गए इस बात को, शायद एक या दो साल, जब जो कश्मीर एयरपोर्ट है वहां पर ड्रोन के माध्यम से हमला करने की कोशिश की गई थी। कई बार होता है ना आजकल, तो क्या है कि ये ड्यूअल यूज के अंदर आते हैं, केमिकल हो गया ड्यूअल यूज के अंदर आता है। तो इस तरह के जो गुड्स हैं उस पे ऊपर जो रेगुलेशन लगाया गया है बहुत कठिन, इसकी वजह से क्या होता है कि उसका एक्सपोर्ट नहीं हो पाता, उसका ट्रेड नहीं हो पाता। तो उसमें सरकार ने कहा है कि हम फर्दर जो है उसमें जो कंप्लायंस है उसको थोड़ा सा ईज करने की कोशिश करेंगे, सरल करने की कोशिश करेंगे, ताकि ये जो स्कॉमेट है, स्कॉमेट का मतलब हुआ special chemicals, organisms, materials, equipment, technologies, जैसे कि इसके अंदर यूएवी आ गया, ड्रोन्स आ गया, क्रायोजेनिक टैंक्स आ गए, कुछ केमिकल्स आ गए, उन सबका ट्रेड ज्यादा से ज्यादा बढ़े, ये इस बार के foreign trade policy में कहा गया है। फिर नेक्स्ट जिसको लेकर काफी चर्चा हो रही है पिछले कुछ दिनों में, आपने देखा होगा स्पेशली रशिया यूक्रेन वॉर के बाद से, कि जब से यहां पर रूपी डेप्रिशिएट हुआ है तो चर्चा हो रही है कि भारत को ज्यादा से ज्यादा दूसरे देशों के साथ रूपी में ट्रेड करना चाहिए। तो इस बार के foreign new, new trade foreign trade policy के अंदर जो रूपी में सेटलमेंट करेंगे उनको ज्यादा सरकार बेनिफिट देगी, एक्सपोर्ट बेनिफिट देगी। तो यह भी एक बड़ा कदम लिया गया है ताकि ज्यादा से ज्यादा रूपी सेटलमेंट में ट्रेड हो सके और हमारा डॉलर कम खर्च हो। और ओवरऑल आप देख सकते हो यहां पर अगर आपसे पूछा जाए कि कौन-कौन से सेक्टर्स को फायदा होगा इस बार के पॉलिसी की वजह से, तो मेगा इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल जो रीजन हो गए, डेयरी सेक्टर हो गया, बैटरी व्हीकल हो गए, vertical farming, waste water treatment, recycling, rain rain water harvesting, green hydrogen काफी चर्चा हो रही है, ग्रीन टेक्नोलॉजी जो प्रोडक्ट्स होते हैं, तो ये सारे जो सेक्टर्स हैं इनको काफी फायदा होने वाला है। तो फाइनली कंक्लूजन क्या निकलता है, देखिए भारत का जो ट्रेड है ना वो काफी हद तक हिट हुआ था, सप्लाई चेन डिसरप्शंस आया था because of slow down in global trade, क्योंकि क्या हुआ था रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से डिमांड कम हो गई थी और हम एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे थे। लेकिन कहीं ना कहीं ये जो नई ट्रेड पॉलिसी आई है उसकी वजह से जो इंडस्ट्री के एक्सपोर्ट्स एक्सपर्ट्स हैं उनका मानना है कि ये काफी फायदेमंद होगा। देखना होगा, देखो अल्टीमेटली सारी चीजें इंप्लीमेंटेशन के ऊपर डिपेंड करती हैं कि इंप्लीमेंटेशन कैसा होता है। देखते हैं आगे क्या होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप सभी के लिए, क्योंकि हम फॉरेन ट्रेड की बात कर रहे हैं, क्या आप बता सकते हो बैलेंस ऑफ ट्रेड इसमें क्या आता है, ये कैसे आप डिफाइन कर सकते हो? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, कोई भी बैच आप लेना चाहते हो, 2024, 25, ईपीएफओ, एनसीईआरटी का बैच है, हर एक चीज अवेलेबल है। Just use code Ankit live, comment section में लिंक दिए हुए हैं सभी के। And I hope to see you guys there, and I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।